Hello everyone and welcome back to my YouTube channel Pappu Career Guide, a complete guide for all your career ने टेफिन का बड़ेट आ रही है माइंटरी की तुसरी माइंटरी का जो है फिन आप लोगों का फिन पता होगा कल में ने वीडियो बनाया जिसमें लोगों को बताया था कि उस वीडियो में आपको सिलेक्षन मेल जो है मैंने दिखाना आपको भूल गया था तो इस वीडियो में हम तो सिलेक्षन मेल को बात करेंगे और आपका उफर लेटर का जनरेट हो का उसके बार बात करेंगे और बहुत लोगों को मेल आया कि रिविविंग यूर इंटर्विव फीडबैक अक्रोस टी एर एचार राउंड बाइ नाइंटेंथ माई ठीके बात करेंगे लास्ट टू रिलीज इंटर्विव रिजल्ट अन वाट इस नाइंटेंथ माई होल्ट रिजल्ट कि बहुत लोग मुझे अभी मैसेज कर रहे थ कि तर मुझे मेल आया है होल्ट को ले कर क्या उसका मतलब क्या है क्योंकि आप देख लेते हैं सबसे पील बहुत देख लेते pink mail को ठीक है तो आप किसा के मिल देखने का आता है कि लिए अगा क्लियार आवर इंटर्वी प्रोसें यहां पर पाद रिच यहां अपको नरीं से अब भी इसने बहुत लोगों डाउट है सर क्योंकि हम बहुत सारे लोगों को 19th June तक जो है hold पे रखा गया देखो फेंड बता दूँ अगर आप लोग का selection mail अगर आता है तो वह आपको 19th June के पहले तक आपको देखने को मिल जाएगा ठीक है अब hold का मतलब क्या हो तो मैं 15th June के आसपास होगा क्योंकि जो और रिलीस करने का जो डेट हो आपको फिप्टीन तु नाइटीन जून है और केंपस कनेक्ट सेशन मतलब होता क्या है सर देखो जैसे आप लोग एसेंचर में अटेंड कि होंगे बैसे क्यों अपना कम्पनी के बारे में बताएगा कि आप आप लोग को जब भी ऑफिलेट राएगा तो आपको 36 आवर के अंदर में ही आपको से साइन करके डिजिटली साइन करके सब्मीट करना इनकेस एनी माल प्रेक्टिस वाइलेशन और इनलिबिलिटी एक्रेटिरिया इस फांड इस तो बी एक तो इमेडियेट और इनलिबिलिटी क्रेटिरिया इस फांड आफर दा ओफर इस रिली सांड और आफ्टर जोइनिंग अस वेल विलीट तो इमेडियेट रिवोकेशन और और इम्प्लियमेंट टर्मिनेशन तो आप लोग इस बातों को ध्यान में रखेगा तो फिर बहुत लोग इस तरह का अगर उनका पास और रहा लेट सपोज उनका पास रिक्वार्मेंट था वन तेन थाउजन का तो तेन थाउजन का तो तेन थाउजन अर्रड़ी हो चुके अगर उनको और चाहिए होगा तब आप लोग को ओफ लेटर देखने को मिलेगा और जिन लोग का होल्ड में आया है इसका मतलब यह है कि आप लोग भी ओफर लेटर के लिए लिजिबल हो ना कि ना कि रिजेक्शन के लिए तो इस चीज को आप लोग बिल्कुल भी अगर नेटरुब फीड़एक टिक है तो आपका जो टीर हुआ है जो हुआ है दोनों बहुत बहुत डिफरेंट ठीक है उनके फीड़एक पर डिपेंड करता है कि आपको और उनका जो रिक्वार्मेंट उसको इंक्रीज करना है या फिर अपना हो जाता है तो लंबर फ चा से सने ठीक है तो आप रोब डर येगा सर मुझे तो आप तब जिन लोगों को होल्ड में आया है उन लोगो का मिल देखने को नहीं आएगा बट डरने के बिलकुल बात नहीं अगर दुबारा आप लोगो फिर से अगर आप लोगो चान्स मिलता है 19 जून के आस पास देखन हो जाएगा ठीक है तो फिर मैं बता दिया आपको सेलेक्षिन से लेकर 19 जुन के बीच में आपको देखने को मिलेगा और जिनका होल्ड में आया है उनको भी सेम होगा बट हाँ में उनका ट्वेंटी जून 21 जून जा सकता है ठीक है इसका जाहतर मीनिंग होता है सेलेक्षिन मेल आपको देखने को ने आएंग क्योंकि मैं बता दू क्योंकि एच आर और टी आर राउंड बहुत कम बच्चे लोग निकाले है बहुत कंडिजिट्स का लंबर ओफ लेस है इनका ठीक है तो इसलिए आप लोग भी डरने की बिल्कुल बात नहीं आपको वेट क कीजिएगा अपना मेल का मेल का इंतिजार करते रहेगा और फिर नुमीद के तर वीडियो को अच्छे लगे हैं मिलते हैं पुजिट्र वीडियो में टिल दन जाहिंद जाए भारत